एवरीवन, कैसे हो आप सब। अब कुछ टाइम पहले ना मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि सीए बनने के बाद जब मैंने अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करी तो कैसे मैंने फर्स्ट टेन क्लाइंट्स अचीव करे थे, क्या स्ट्रेटेजीज मैंने फॉलो करी थी। ठीक है, आज की वीडियो में ना, मतलब वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के बाद देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है, इससे ऐसा कोई लिंक नहीं है, बट हाँ वो आपकी बहुत हेल्पफुल होगी आज की वीडियो में। बट हम बात करेंगे कि मैंने अपने क्लाइंट से कितनी फीस चार्ज करी, और कम आपको एक सीक्रेट बता देता हूँ, वो फीस ना नॉर्मल फीस से काफ़ी ज़्यादा थी, और कैसे मैंने हाई फीस चार्ज कर ली। और क्लाइंट ने फर्स्ट इनिशियली स्टेज पे जब मैंने अपना प्रैक्टिस स्टार्ट करी करी थी तो क्लाइंट ने कैसे मुझे वो हाई फीस पे कर दी। तो इन सारी चीज़ों के ना बारे में आज की वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे। तो देखो, सबसे पहले क्या हुआ कि जब प्रैक्टिस मैंने स्टार्ट करी तो बहुत सारे लोगों से कांटेक्ट किया। बहुत सारे लोगों में ऐसे थे कि जो सीनियर्स थे, जो साथ के फ्रेंड्स थे प्रैक्टिस में जिन्होंने स्टार्ट किया, जो अपने सीनियर सीएस थे, और सोशल मीडिया पे भी बहुत अलग अलग सोर्सेज से मैंने ट्राई किया सबसे गाइडेंस लेने की कि हाँ, जो इनिशियली स्टेज पे जब आप प्रैक्टिस अपनी कर रहे हैं तो कैसे क्लाइंट से मतलब फीस कैसे चार्ज करें, कैसे ताकि आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा लेवल पे ग्रो हो। तो एक दो तीन सर मतलब टिप्स कॉमन थी, बहुत कॉमन थी, और सबने रफली अगर मैं बताऊं तो टोटल मिला के यही दो तीन टिप्स दी थी उन्होंने। कुछ ने कहा कि एक काम करो, स्टार्टिंग में ना फ्री सर्विस दो, छोटी सर्विसेज जो है वो अपनी फ्री कर दो, कोई दिक्कत नहीं है क्लाइंट को, या फिर कुछ टाइम तक फ्री में दो, और फिर उसके बाद उन्हें कहना कि आप मुझे पेड अमाउंट पे करना शुरू कर दो। तो एक कुछ ने ऐसा दिया। कुछ ने कहा कि आप एक काम करो, अभी क्योंकि नया स्टार्ट कर रहे हो, चैलेंज आएगा, आप किसी ना जो सीनियर सीए हैं जो पहले से बहुत टाइम से काम कर रहे हैं उनके अंडर में ज्वाइन कर लो, उनके साथ पार्टनर बन जाओ, उनके अंडर में ज्वाइन करके कुछ टाइम जॉब कर लो। तो उससे क्या होगा कि उनके साथ जुड़ने से आपको एक पहचान मिल जाएगी, फिर पाँच छः साल बाद तब आप अपना अपनी प्रैक्टिस ओपन कर लेना। दोनों ही चीज़ें ना मुझे सही नहीं लगी। प्रॉब्लम क्या थी कि यहाँ पे ना मतलब फ्री सर्विस के तो अगेंस्ट में मैं हमेशा रहा हूँ कि फ्री सर्विस कभी भी नहीं देनी चाहिए, सामने वाला पर्सन कभी भी उसकी वैल्यू नहीं करेगा, और कभी कोई प्रॉब्लम होगी ना वो आपको सुना के अलग जाएगा, तो वैल्यू तो कभी मिली नहीं, फीस आपको मिली नहीं, और गलती अगर कर दी तो वहां पे आपकी इमेज खराब हो जाएगी। हाँ, इतना जरूर है कि मैंने बहुत मतलब एक वीडियो बहुत पहले अपलोड करी थी सिर्फ इसी पर्टिकुलर टॉपिक पे, तब मैंने आपको सजेस्ट किया था, स्टूडेंट्स को सजेस्ट किया था कि ये चीज है कि आप कभी चाहो तो कोई बहुत छोटी सर्विस फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हो, जहां पे आपको अपॉर्चुनिटी दिखती है कि ये क्लाइंट मुझसे बहुत सारी काम कराएगा और एक अच्छी पेमेंट बाद में बाकी काम के लिए करेगा। लेकिन जो सर्विस आज फ्री दे रहे हो उसको कल को आप पेड करोगे, ऐसा भूल जाओ, वो नहीं हो पाएगा, बहुत चैलेंजिंग हो जाता है। तो मान के चलिए आप एमएसएमई की सर्विस दे रहे हो, आपको लगता है कि चलो मैं इसको फ्री में कर देता हूँ, फिर ये मेरे जीएसटी आईटीआर वगैरह सब करा से कराएंगे, तो वो एक काम फिर भी चल जाता है, बट मैं तब भी उसको थोड़ा सा अवॉइड करने के लिए ही सजेस्ट करता हूँ। फिर दूसरी चीज़ थी कि किसी सीए के अंडर में जुड़ जाओ, सीनियर सीए के साथ, वो मैं नहीं चाहता था। I wanted कि मैं अपना इंडिपेंडेंटली वर्क करूँ, किसी के साथ अगर एक बार कनेक्ट हो गया तो मुझे फील होता था कि या तो मैं अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाऊंगा या फिर मैं हमेशा उनके अंडर ही कनेक्टेड रह जाऊंगा, ग्रो नहीं कर पाऊंगा इंडिपेंडेंटली, एक इंडिविजुअली कॉन्फिडेंस बिल्डअप मेरे पास नहीं हो पाएगा। एक थर्ड एडवाइस और मिली थी मुझे फीस ना कम चार्ज करो। कम फीस चार्ज करने से मतलब अगर कोई सी फीस काम के बाकी सब थाउजेंड रुपीज चार्ज कर रहे हैं ना, एक काम करो उसकी एट हंड्रेड चार्ज कर लो, क्लाइंट आपके पास आएगा, उनके पास क्यों जाएगा? आप भी सी हो वो भी सी है। देखो इस चीज को भी मैं कभी फॉलो नहीं करता हूँ। रीजन क्या है, प्राइस के ऊपर आप कभी भी लॉन्ग टर्म वर्क नहीं कर पाओगे, शॉर्ट टर्म तो चलेगा। वो क्लाइंट आज आपके पास, ऐसे क्लाइंट जो होते हैं ना, आज 800 के लिए आपके पास है, कल कोई 700 में काम कर देगा, आपके पास से चला भी जाएगा। तो वो क्लाइंट ऐसे होंगे जो बस 100-200 रुपए के लिए इधर से उधर भागते रहेंगे और मार्केट में 50 रुपए में फ्री में काम करने वाले भी मिल जाएंगे। कोई भी चीज़ है, सिर्फ इसी में नहीं ना, आप प्राइस के लिए आप कोई भी चीज़ देखो तो लोग ऐसा होता है क्लाइंट के लिए ना लॉस में भी काम करने के लिए होते हैं किसी भी बिजनेस में। मैं सिर्फ सीए टैक्सेशन प्रैक्टिस की बात नहीं कर रहा हूँ, तो वो हमेशा वहां पे चीज रहती है। तो उस वो काम तो आपको कभी करना ही नहीं है। आप चलो ये चीज तो क्लियर हो गई कि हाँ चलो मुझे अभी फ्री सर्विस भी नहीं देनी है, सीनियर्स के साथ भी ज्वाइन नहीं करना है और मुझे क्या लो प्राइस पे भी काम नहीं करना है। तो अब मैंने क्या किया, मैंने ना प्रीमियम सर्विस देने का प्लान किया और प्रीमियम क्लाइंट्स के लिए वर्क करने का सोचा। प्रीमियम क्लाइंट और प्रीमियम सर्विस मतलब जो सर्विस के लिए बाकी सब अगर लेट से थ्री थाउजेंड रुपीज चार्ज करते हैं, मैं उसके लिए पांच से छह हजार रुपये चार्ज कर दूं। अब जैसे ही मैंने ऐसे कहा, आपके माइंड में क्वेश्चन आना बहुत ऑब्वियस है कि सर कोई काम अगर तीन हजार रुपये में हो रहा है, कोई C A, senior C A भी या बाकी सब भी तीन हजार रुपये में कर रहे हैं, मार्केट में रेट है, तो आप उसके लिए छह हजार रुपये कैसे चार्ज कर सकते हो, ऐसा कैसे हो सकता है? तो चलो मैं उसके बारे में भी आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जब आप प्रीमियम सर्विस देते हो ना तो उसके फायदे क्या है। सबसे पहला, आपके पास वही क्लाइंट रुकेगा जो क्लाइंट आपकी वैल्यू करता है, और वो एक बार रुकेगा ना तो कभी प्राइस के लिए किसी दूसरे पर्सन के पास नहीं जाएगा, क्योंकि वो क्लाइंट रेडी है ऑलरेडी आपको एक्स्ट्रा पे करने के लिए। बात समझ रहे हैं? सेकंड क्या है कि वो क्लाइंट आपकी रिस्पेक्ट तो कर ही रहा है। अब आपको मान के चलिए कि एक क्लाइंट से पांच हजार रुपए ले रहे हो, वरना उसी काम के लिए आप हजार रुपए ले रहे थे, तो पहले पांच क्लाइंट को हैंडल करना पड़ रहा था फाइव थाउजेंड रुपीज अर्न करने के लिए, अभी सिर्फ एक क्लाइंट को ही हैंडल करना पड़ रहा है। तो मतलब आपके ऊपर ना बर्डन कम होगा, क्लाइंट्स कम होंगे तो टेंशन कम होगी, लिमिटेड क्लाइंट से आप इनकम ज्यादा जनरेट कर पा रहे हो। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रही है, माइंड ओपन हो रहा है? मतलब ये चीजें ना कोई बताता नहीं है और आप समझ नहीं पा रहे होते हो, तो चीजें को सोच नहीं पा रहे होते हो। तो हम हमेशा कैसे सोचते चलते हैं, हम सोचते चलते हैं अच्छा यार वो भी तो काम कर रहा है, वो सस्ते में कर रहा है, हम डर जाते हैं। मैंने इनफैक्ट सीएस को भी देखा है, बहुत सारे सीएस को, वो कैसे डर रहे होते हैं, मार्केट खराब है, हम दो हज़ार में काम कर रहे हैं, वहां तो पंद्रह सौ में हो रहा है, क्लाइंट सारे वहां चले जाते हैं। फर्क है, आप अपने आप को डिफ्रेंशिएट नहीं कर रहे हो तो ऐसा होगा। अगर आप डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हो तो कोई क्लाइंट आपको छोड़ के नहीं जाएगा। कन्विंस करना, मार्केट करना, सेल करना आपको आना चाहिए। अब एक चीज देखो, ब्रांड्स जो है ना, अब कोई भी आप लेट से टी शर्ट परचेज कर रहे हो, टी शर्ट हंड्रेड रुपीज में भी मिलती है, टेन थाउजेंड रुपीज में भी मिलती है। क्यों? अब पर्सन जिनको दस हजार वाली लेनी होती है दस हजार, जिसको फाइव हंड्रेड, थाउजेंड, हर रेंज है ना।
है तो शर्ट ही ना, टी शर्ट जो भी बोल दो, है तो टी शर्ट ही ना। लाइफ उसकी भी अपनी है, उसकी भी अपनी, पहन के काम इससे भी हो रहा है, सौ रुपए से भी हो रहा है, दस हजार से भी हो रहा है, कुछ ना कुछ आपको डिफरेंस मिल रहा है ना। और ये तो एक प्रोडक्ट है, सर्विस में तो बहुत ईजी होता है डिफरेंशिएट करना, प्रोडक्ट में डिफरेंशिएट करना थोड़ा चैलेंजिंग होता है। यहाँ पे आप ब्रांड वैल्यू, ब्रांड क्या है, ब्रांड मतलब आपको कॉन्फिडेंस है कि इसको पहन के ना मुझे प्रीमियम दिखेगा, मुझे प्रीमियम फील होगा, मुझे कंफर्ट रहेगा। तो वही चीजें आपको वहां पे डिफरेंशिएट करनी है। अगर आप ये सोचो कि मार्केट में तो सौ रुपए में भी टी शर्ट मिलती है, मैं अगर बिजनेस स्टार्ट कर रहा हूँ ना तो मुझे तो नाइन्टी में सेल करनी पड़ेगी, गलत है। आप प्राइस के ऊपर कभी भी वर्क नहीं कर सकते। टी शर्ट आप जो होलसेल मार्केट में वहां पे चले जाओगे, शायद इससे भी बहुत ज्यादा लो प्राइस पे आपको मिल जाए। बट मैटर क्या करता है, क्वालिटी मैटर करती है। अगर आप क्वालिटी कंटेंट पहन रहे हो, अच्छा पहन रहे हो, तो फिर आप उसके लिए पे करोगे, और पे करके अगर आपको क्वालिटी कंटेंट मिल रहा है तो आप हमेशा उसके लिए सेटिस्फाई भी रहोगे एज अ क्लाइंट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जब आप क्लाइंट को प्रीमियम दे रहे हो तो आपको समझ में आया कि हाँ उससे प्रीमियम क्लाइंट होगा तो वो आपकी वैल्यू भी करेगा और आपके साथ लॉन्ग टर्म भी रहेगा और आपकी टेंशन भी कम होगी। अब यहाँ पे सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात क्या है, आपको क्लाइंट को ना जो एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज कर सकते हो वो प्राइमरीली किस लिए चार्ज कर सकते हो, कंसल्टेंसी के बेस पे। वो प्रीमियम फीस आप ना मतलब चार्ज के चाहे ऑपरेशनल काम के लिए कर रहे हो, ऑपरेशनल और कंसल्टेंसी का डिफरेंस भी मैं बता देता हूँ। ऑपरेशनल मतलब हो गया रिटर्न फाइलिंग, रजिस्ट्रेशन, इस तरीके के काम जो हो गए। कंसल्टेंसी मतलब जहां पे आप उनको गाइड कर रहे हो किसी चीज के लिए, टैक्स प्लानिंग वगैरह कर रहे हो, उनका टैक्स बचाने में सेव कर रहे हो या किसी भी तरीके की कोई भी हेल्प कर रहे हो, तो ये चीजें दोनों में होता है। बीच में एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, अगर आप GST, income tax, Tally, Excel, mutual fund, audit ऐसे 25 कोर्सेज बिल्कुल जीरो लेवल से प्रैक्टिकल एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हो, जिसके अंदर रिटर्न फाइलिंग, रजिस्ट्रेशन सब कुछ अच्छे से कवर्ड है, थाउजेंड प्लस वीडियोस हैं, तो या फिर आप ये जानना चाहते हो कि, कि टैक्सेशन और अकाउंटिंग फील्ड में अपना करियर बना के कैसे बाकी स्टूडेंट टेन लाख से लेकर twenty five lakh rupees yearly earn कर रहे हैं, तो आप CA Piyush Gupta नेम से मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हो। और एक हाँ, अभी कुछ टाइम के लिए 50% स्कॉलरशिप अवेलेबल है, तो अगर आप सभी कोर्सेज परचेज करते हैं तो एक कोर्स की वैल्यू जस्ट 395 रुपीज आएगी। अब चलो सबसे पहले मैं आपको भी बता देता हूँ कि मैंने क्या वर्क किया था फर्स्ट और उसकी क्या फीस चार्ज करी थी, जितना मुझे ध्यान है उसके हिसाब से। इनिशियली जो काम था ना वो जीएसटी रजिस्ट्रेशन का वर्क था और उसके लिए I think उस टाइम पर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के अराउंड चार्ज करते थे, जो नियर बाय सी एस थे वो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज चार्ज कर रहे थे। उसके लिए मैंने उनसे चार्ज किए थे अराउंड फोर थाउजेंड रुपीज, मतलब डबल भी नहीं, डबल से भी ज्यादा, बात समझ लो, कहाँ डेढ़ हजार रुपए और कहाँ चार हजार रुपए। मैंने उनसे फोर थाउजेंड चार्ज किया। और किस काम के लिए जीएसटी रजिस्ट्रेशन? अरे जीएसटी रजिस्ट्रेशन में तो डिफरेंशिएट करना ही बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि क्लाइंट क्या कहेगा, अरे रजिस्ट्रेशन ही तो लेना है ना, आप भी रजिस्ट्रेशन करके दोगे, वो भी रजिस्ट्रेशन करके देगा, मतलब कोई दूसरा सीए है वो भी करके देंगे, आप भी वही करके दे रहे हो, वहाँ पे भी मुझे गवर्नमेंट से डॉक्यूमेंट मिलेगा, वहाँ वो भी वही मिलेगा, तो आप किस चीज के एक्स्ट्रा ले रहे हो। यहाँ पे कन्विंस करना सबसे ज्यादा मुश्किल था। और मैंने कैसे कन्विंस किया, उनको बैठाया, टाइम दिया, क्योंकि अब प्रीमियम क्लाइंट चाहिए ना, सस्ता क्लाइंट होगा तो मुझे भी जोर पड़ेगा टाइम डिवोट करते हुए, बट मुझे पता था कि ये क्लाइंट कैपेबल है, इनको अगर मैंने रियलाइज कराया, इनको एक्सप्लेन किया कि हाँ मैं क्या उनको बेनिफिट दे सकता हूँ, कैसे ये फोर थाउजेंड रुपये उनके लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट है, तो डेफिनेटली मुझे देंगे और हमेशा ये क्लाइंट मेरे साथ कनेक्टेड रहेगा। तो मैंने उनको टाइम दिया उस टाइम पे, और क्या करा, मैंने उनको रियलाइज कराया, उनको बताया कि देखो आप रजिस्ट्रेशन ले रहे हो, रजिस्ट्रेशन अभी लो या बाद में लो, दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या फायदा है। रजिस्ट्रेशन के बाद की भी मैंने उनको तीन चार टिप्स उसमें शेयर कर दी कि देखो रजिस्ट्रेशन करके ना, अच्छा आप मुझसे नहीं करा रहे हो किसी और से कराना, बट ऐसा मत करना, ये चीज कर लेना, ये गलती हो जाती है रजिस्ट्रेशन में, इस चीज का आप ध्यान रखना। इस तरह से मैंने उनको बताया। बैठे बैठे ही मैंने उनको क्या हुआ, तीस चालीस हजार रुपए का एक तरीके से बेनिफिट बता दिया कि मेरी जो टिप्स मैंने उनको शेयर करी उससे वो तीस चालीस हजार रुपए सेव कर सकते हैं आराम से। यहाँ पे मैंने क्लाइंट का ट्रस्ट गेन किया और धोखा नहीं, एक्चुअल में मैंने उनका बेनिफिट कराया है। तो यहाँ पे जब मेरे पास नॉलेज है, उस नॉलेज को मैंने उनको दिया और उनसे उनका भी बेनिफिट हुआ। अब उनको रियलाइज हुआ कि यहाँ पे अरे मैं वहां पे फिफ्टीन हंड्रेड दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं फोर थाउजेंड रुपीज दे रहा हूँ, तो जो two thousand five hundred rupees दे के इस पर्सन ने मेरा अभी के अभी तीस चालीस हजार रुपए का प्रॉफिट करा दिया है, टैक्स के बारे में मुझे समझा दिया, तो अगर मैं इनसे हमेशा काम कराऊंगा तो मेरा फायदा हमेशा ज्यादा ही होने वाला है। तो इसके ऊपर कंसल्टेंसी की एक वीडियो भी है, मैं एक सेपरेट, अगर आप कहोगे ना कि मैं प्रीमियम फीस कैसे चार्ज कर दूं, क्लाइंट से कैसे पचास हजार रुपए तक भी चार्ज करने हैं, तो आप मुझे कमेंट करना, मैं उसमें बताऊंगा। तो अगर आप इस तरीके की चार्ज करते हो ना, वैसे एक वीडियो कोर्स भी है वन नाइनटी नाइन रुपीज का, डिस्क्रिप्शन में लिंक देखना, जस्ट वन डबल नाइन में जीएसटी का एक कोर्स है, बहुत हेल्पफुल होगा। और उसमें क्लाइंट से कैसे पचास साठ हजार रुपए चार्ज कर सकते हो, मतलब एक क्लाइंट से, तो वो चीज भी आपको इसमें सीखने को मिलेगी। सेव हमेशा कैसे कर सकते हो, चार्ज कहाँ कर सकते हो, जहां कंसल्टेंसी वाला काम हो। अगर क्लाइंट का आप पचास हजार का बेनिफिट करा रहे हो और उससे कहते हो कि भाई पांच हजार मेरी फीस है, वो देगा या नहीं देगा? देगा ना। तो वही सिंपल सा फंडा है, ठीक है। तो इस चीज पे हमेशा ध्यान रखो कि मैं हमेशा कहूंगा कि ना तो फ्री सर्विस दो, ना लो प्राइस पे काम करो, और अगर आप अपनी स्टार्ट भी कर रहे हो तो थोड़ा सा प्रीमियम रखो, बट प्रीमियम के लिए एक चीज इंपॉर्टेंट है, आपको नॉलेज होना बहुत जरूरी है। मैक्सिमम टैक्स प्रैक्टिशनर्स क्या करते हैं या स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि बस रिटर्न फाइलिंग सीख ली उससे काम हो जाएगा। रिटर्न फाइलिंग सीखने से काम नहीं होगा, आपको उसके पीछे के rules, regulations, consultancy, tax planning, ये सारी चीजें आनी चाहिए, ठीक है, तभी आप वो सारी चीजें पे वर्क कर पाओगे, अदरवाइज दिक्कत बहुत ज्यादा आएगी और तभी आप प्रीमियम सर्विस दे पाओगे, वरना वही पांच सौ हजार रुपए में काम करते रह जाओगे, ठीक है। जस्ट एक इन्फॉर्मेशन, अगर आपको इंटरेस्ट है इन सारी चीजों को इतना इन डेप्थ सीखने का तो देख सकते हो, एक बार ऐप डाउनलोड कर लेना CA Piyush Gupta, वहां पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। Bye bye.